Good morning students, good morning all of you. So कैसे हो आप लोग? जैसे कि आपको दिखाई दे रहा होगा कि आज जो हम पढ़ रहे हैं लेसन नंबर सेवन पढ़ेंगे, जो हमारा <clears throat> The_Cell. और जैसे कि आप लोगों को पता है कि ग्रुप में भी इंफॉर्मेशन मिल गई होगी आप लोगों को कि जो है कि ऑनलाइन क्लास लेना भी कंपलसरी कर दिया गया है कि ऑनलाइन क्लास जो कंपलसरी लेगा केवल उसी की प्रेजेंट लगेगी या टेस्ट वगैरह के लिए भी। जैसे अदर इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिल गई होगी व्हाट्सएप पर, है ना? सभी को मिल गई है नहीं मिल गई है बताओ आप लोग मुझे। मैं देख लेता हूँ फ़िलहाल कौन कौन अभी प्रेजेंट है। श्रेष्ठ, दिव्यांशी, शिवोम, आलेख, अनुज, रितु, राहुल, तुषार, खुशी, पारस, Kartik, Akanksha Bishnoi, Yash Verma. Good morning all of you. And ये है चार्जर गेमिंग वाई टी, ये मुझे इसका नाम नहीं समझ में आ रहा है कि कौन है ये, और तो अपना नाम चेंज कर दें जिससे मुझे पता चल जाए, ठीक है। बाकी मैं इसका क्लास में एक बार लिंक जो है मैं व्हाट्सअप भी कर देता हूँ ताकि और बच्चे भी कनेक्ट हो जाएंगे जो होने वाले होंगे, है ना। तो दो मिनट होल्ड करो बच्चों, मैं जो है एक बार लिंक और सेंड कर देता हूँ। Hans Rathore good morning, Aman Saini good morning, Vansh good morning. आप लोग जो है मेरा एक्चुअली नेट इतना नहीं चल रहा है, तो आप लोग जो है लिंक को ग्रुप में शेयर कर दो कि क्लास स्टार्ट हो गई है, तो क्लास कनेक्ट कर लें, ठीक है। तो जैसे कि और जो नए बच्चे जुड़ते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, है ना बच्चों, जिससे कि क्या है कि आने वाली सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुंच जाएंगे। तो चलिएगा स्टार्ट करते हैं हम अपना चैप्टर। चैप्टर का देखो नेम से ही पता चल रहा है शेल। तो सबसे जो बेसिक चीज़ होती है, बेसिक हमारी Biology में, क्योंकि Biology का चैप्टर है, तो सबसे बेसिक थिंग्स जो होती है वो होती है शेल, ठीक है। क्योंकि सेल से ही टिश्यूज़ बनते हैं, टिश्यूज़ से ही ऑर्गन्स बनते हैं और ऑर्गन से ही लिविंग ऑर्गेनिज्म बनता है, ठीक है। तो बेसिक क्या चीज़ है हमारी सेल। तो कह सकते हैं इसको कि सेल is जैसे अगर हम कोई बिल्डिंग क्रिएट करते हैं, बिल्डिंग बनाते हैं, तो सबसे पहले उसकी दीवारें खड़ी करते हैं, नींव डालते हैं। तो कह सकते हो सेल ऐसे इस टाइप से नींव है कि इसके ऊपर ही क्या है पूरी जो बिल्डिंग है, मतलब यानी कि ह्यूमन की बिल्डिंग या एनिमल हो, प्लांट्स हो, सब चीज़ क्या है वो इस पर ही डिपेंड रहते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम, देखो ये चैप्टर हमारा है सेल, तो इसके अंदर हम क्या क्या चीज़ पढ़ेंगे तो मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को। देखो इस चैप्टर के अंदर हम छः चीज़ें पढ़ेंगे, छः टॉपिक्स हमारे। देखो एक तो सेल है, एक सेल स्ट्रक्चर है, cell organelles, difference between plant and animal cells, ठीक है, प्लांट टिश्यूज़ और animal tissues. Shantanu Pal good morning, Deepanshu Pal good morning. तो देखो इंट्रोडक्शन की बात कर लेते हैं हम, यहाँ पर दिया है इंट्रोडक्शन। देखो छोटा चैप्टर है, शायद मे भी आज ही निपट जाएगा ये, तो आराम से पढ़ो इसको, ठीक है। तो हमारा जो चैप्टर का नाम है वो है ऑल जो है सेल, और इंट्रोडक्शन में पढ़ते हैं ऑल लिविंग थिंग्स, जैसे कि जितनी भी लिविंग थिंग्स हैं इस वर्ल्ड जो प्लेनेट पर, यानी कि अर्थ प्लेनेट पर, plants and animals are made of tiny units called cells. जैसे कि मैंने बताया था कि जितने भी एनिमल्स हैं, प्लांट्स हैं, ह्यूमन बीइंग्स हैं, जितने भी हैं वो टिनी यूनिट्स से बने हुए हैं जिनको सेल बोला जाता है। These are the basic structural and functional unit of life. यानी कि ये जो होता है वो हमारा एक तो बेसिक स्ट्रक्चर होता है, क्योंकि बिना स्ट्रक्चर के सेल्स जो है ग्रुपिंग नहीं करेंगे, ग्रुपिंग से हमारे टिश्यूज़ नहीं बनेंगे, और जब टिश्यूज़ नहीं बनेंगे तो ऑर्गेनिज्म ऑर्गन्स नहीं बनेंगे, और ऑर्गन नहीं बनेंगे तो ऑर्गेनिजम्स नहीं बनेंगे। और जो है बेसिक फंक्शन भी इसी का यही है कि भाई बेसिक स्ट्रक्चर और फंक्शन यूनिट ऑफ लाइफ का यही है, ठीक है। All living function such as respiration, digestion, reproduce reproduction, excretion, ठीक है, और excretion etcetera can not take place without without cells. Through cells tissues are formed. These tissues uh, from various organs uh, in all living beings, ठीक है। मतलब यानी कि अगर जितने भी लिविंग फंक्शन है वो सेल्स के बिना क्या है कि बिना सेल्स के वो रिप्रोड्यूस, यानी कि जैसे हम रिप्रोडक्शन होता है या फिर रेस्पिरेशन होता है, डाइजेशन होता है, वो कुछ भी नहीं हम लिख जो है बना सकते, ठीक है। एक सेकंड रुको, मैं लिंक सेंड कर दूं क्लास में ज़रा, है ना, एक सेकंड रुको बच्चों। दिला सर अभी क्लास चल रही है, मैं क्लास कनेक्ट करके आपसे।
तो देखिएगा मैंने क्लास जो क्लास में लिंक सेंड कर दिया है। बस केवल एट स्टूडेंट्स है जो कि इसको देख रहे हैं, बाकी कोई देख ही नहीं रहा है। आदित्य, भविष्य, सानू और Siddhi Rawat, good morning all of you. Shweta Singh. तो some cells are big enough to see without the microscope. कुछ सेल्स ऐसे होते हैं जिन्हें माइक्रो बिना माइक्रोस्कोप्स के भी देख लेते हैं, बट कुछ जो है हमारे ऐसे होते हैं सेल्स जिनको हम नेक्ड आई से डायरेक्टली आंखों से हम नहीं देख सकते, ठीक है। बहुत से सेल्स ऐसे होते हैं जो हम डायरेक्टली देख लेते हैं, बट बहुत से ऐसे होते हैं जिन्हें हम नहीं देख पाते, ठीक है। The cell itself is made of of protoplasm, ठीक है। मतलब जो सेल होते हैं वो खुद ही अपने आप में प्रोटोप्लाज्म बनाते हैं। In an extremely complicated mixture of substance, जो कि एक बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड मिक्सचर होता है सब्सटेंसेस का। It's like a blob of jelly, यानी कि जेली टाइप का चिपचिपा टाइप का पदार्थ होता है, but contain many minutes structure and with a special job. You shall read about cell and this structure in this chapter. मतलब जैसे इन सब के बारे में जो इसके अंदर सब्सटेंसेस होते हैं, ये किस टाइप से वर्क करते हैं, क्या इनका स्ट्रक्चर होता है, क्या इनके फंक्शंस होते हैं, वो सब चीज़ें हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। तो सेल की बात कर लेते हैं। तो इन सिक्सटीन सिक्सटी फाइव यानी कि सिक्सटीन सिक्सटी फाइव में एक इंग्लिश साइंटिस्ट था जिसका नाम था रॉबर्ट हुक। रॉबर्ट हुक ने क्या करा, observe a piece of cork under a microscope and saw that it was made of tiny compartment. उसने क्या करा, देखो ये माइक्रोस्कोप है ना, तो नाइन सिक्सटीन सिक्सटी फाइव में एक इंग्लिश साइंटिस्ट था रॉबर्ट हुक, उसने क्या करा, आ, ये ऑब्जर्व करा है, मतलब जो एक आ, उसने आ, जो पेड़ की छाल होती है है ना, पीस ऑफ कॉर्क, तो उसने क्या करा माइक्रोस्कोप में उसके जो देखने लगा। जब वो देखने लगा तो पता चला कि इसमें बहुत छोटे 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 जो है टीनी कंपार्टमेंट्स होते हैं, ठीक है। और उन्हीं टीनी कंपार्टमेंट्स को क्या है उसने शेल नाम दिया, ठीक है। यानी कि he called these tiny compartment as the as and this term has been used ever since, ठीक है। Cells are the basic unit of life and extremely complex, यानी कि जो सेल्स होते हैं वो बेसिक यूनिट होते हैं लाइफ के। जैसे मैंने बताया था कि सेल्स से टिश्यूज़ बनते हैं, टिश्यूज़ से ऑर्गन्स बनते हैं, ऑर्गन से फिर हमारे लिविंग ऑर्गेनिज्म बनते हैं। तो आ, देखता हूँ कौन कौन कनेक्ट हुआ है। Krish Singh, Ankita Hooda good morning, Mahendra Pratap, Vaishnavi Saini, Sakshi और ये सब लोग कनेक्ट हुए हैं। देखो अब ट्वेंटी स्टूडेंट्स कनेक्ट हो गए, थोड़े और बढ़ो क्योंकि जो है ये सब आप लोगों की जो भी प्रेजेंट वगैरह लग रही है, क्योंकि ऑनलाइन प्रेजेंट भी ज़रूरी है। सो बिना उसके आप लोगों को नोटिफिकेशन मिली गई होगी वैसे ही व्हाट्सएप पर, ठीक है।
तो आगे पढ़ लेते हैं। और ये बहुत कॉम्प्लेक्स भी होते हैं, ठीक है। वैसे सिंपल बेसिक यूनिट लाइफ के होते हैं, बट ये एक्सट्रीमली कॉम्प्लेक्स भी होते हैं। Every living things starts life as a single cell. मतलब जितने भी जितनी भी लिविंग थिंग्स होती हैं, मतलब हर एक लिविंग थिंग्स उसकी जो स्टार्ट होती है लाइफ वो एक सिंगल सेल से होती है। धीरे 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 क्या है वो एक ऑर्गेनिज्म कन्वर्ट हो जाता है, बट स्टार्टिंग उसकी सिंगल सेल से होती है। बट क्या है, it reproduce itself many time to form a body of a plant और एनिमल। मतलब क्या है, वो खुद को रिप्रोड्यूस करता रहता है, करता रहता है, करता रहता है, और बाद में क्या है वो एक प्लांट और एनिमल्स की बॉडी मतलब एक टाइप से क्रिएट हो जाती है ना, क्योंकि बहुत सारे सेल्स मिलकर ही बनाते हैं। एक सेल तो यूनिसेलुलर हो जाएगा, बहुत सारे सेल्स को मल्टी सेल्यूलर बोला जाता है, क्योंकि दो टाइप के सेल जो सेल्स होते हैं ना, एक तो यूनिसेलुलर, एक मल्टी सेल्यूलर, ठीक है। तो क्या होता है, it does by so dividing itself into two by process of mitosis. But क्या होता है कि अपने आप को ये दो पार्ट्स में डिवाइड कर देता है, यानी कि टू पार्ट्स में डिवाइड कर देता है, जो कि कहलाता है हमारा माइटोसिस। अब देखो, जैसे कि आपको ये डायग्राम दिख रहा होगा, ये माइक्रोस्कोप का डायग्राम है, ठीक है, ये माइक्रोस्कोप का डायग्राम है। अब जहाँ ये लिखा है ना इस स्पेसिमेन स्टेज, स्पेसिमेन स्टेज में क्या है कि यहाँ पर उसको जो है तुम्हारा इस जगह पर, इस जगह पर वो रखा जाता है जिसका एक्सपेरिमेंट करना होता है, ठीक है। फिर ये जो लेंसेज लगे हुए हैं, ये जो लेंसेज हैं, इन लेंसेज के थ्रू देखा जाता है, और यहाँ से क्या है, इस एरिया से पता चलता है कि वो कौन सा सेल से किस टाइप के डीएनए वगैरह जो भी देखा जाता है उसे इससे देखा जाता है। Most cells are too small to be seen without the aid of microscope. मतलब within these cells are even smaller structure which can only be seen by the help of powerful microscopes. मतलब मोस्ट सेल्स, मतलब बहुत सारे सेल्स ऐसे होते। मानवी गुड मॉर्निंग। और ये गगन शर्मा बेटा सर पढ़ा रहे हैं, मैडम नहीं पढ़ा रही हैं, है ना। खैर कोई नहीं, फिर भी गुड मॉर्निंग। लेकिन जो Science की क्लास है वो सर पढ़ाते हैं। हाँ तो देखिएगा, मोस्ट ऑफ जो सेल्स, यानी कि बहुत सारे सेल्स ऐसे होते हैं जो कि हम माइक्रोस्कोप से भी नहीं देख पाते हैं, तो उन माइक्रोस्कोप्स को सॉरी उन सेल्स को देखने के लिए पावरफुल माइक्रोस्कोप्स की ज़रूरत पड़ती है। एक तो नॉर्मल माइक्रोस्कोप्स होते हैं जो कि नॉर्मल सेल्स को देख लेते हैं, बट कुछ सेल्स इतने छोटे होते हैं कि वो उस माइक्रोस्कोप से भी नहीं दिखाई देते, तो उनके लिए क्या होता है, पावरफुल माइक्रोस्कोप्स की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। The structure within The_Cell carry out the function of sort storing and releasing energy, building and repairing cells part, getting rid of waste material, responding to the environment and increasing in numbers. जो सेल्स का स्ट्रक्चर होता है वो कैरी आउट करता है फंक्शंस को, किस चीज़ का है फंक्शन को, स्टोरिंग करना, एनर्जी को रिलीज करना, बिल्डअप करना, रिपेयरिंग करना सेल्स के पार्ट को और सेल्स को, ठीक है, और वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालना, रेस्पॉन्ड देना, ये सारे काम होते हैं हमारे सेल्स के। ओके, अंश कश्यप गुड मॉर्निंग। तो ये चीज़ समझ में आई ना आपको माइक्रोस्कोप की सेल्स की थोड़ी सी बात। अब अगला आता है these are many types of cell, there are many types of, यहाँ पर बहुत सारे टाइप के सेल्स होते हैं। जैसे मैंने बताया था, एक तो यूनिसेलुलर होता है, एक मल्टी सेलुलर होता है। इसके अलावा भी एग्जाम्पल देख लेते हैं, human cells comprise of muscle cells, ठीक है। जो ह्यूमन सेल्स होते हैं वो मसल सेल्स से ही कंप्राइज होते हैं, ठीक है। बहुत सारे सेल्स होते हैं, अलग अलग होते हैं सब, उनका सबका अलग अलग काम होता है। मसल सेल्स, बोन सेल्स, ठीक है, और nerve cells. In plants, plant की बात करें तो देर आर लीफ सेल्स यानी कि पत्तियों की सेल्स, स्टीम्स जो तना होता है उनकी सेल्स, और रूट सेल्स मतलब जो जड़ें होती हैं प्लांट्स की वो cells. However whether in an animals और in a plant most cells sharing certain similar characteristics. मतलब चाहे प्लांट हो चाहे एनिमल हो, उनमें क्या होता है बहुत सारे ऐसे जो है सिंपल मतलब सिमिलर थिंग्स होती हैं, जैसे सिमिलर फंक्शंस होते हैं। जो करेक्टरिस्टिक्स प्लांट की होती हैं वही करेक्टरिस्टिक्स कितनी किसकी होती हैं, वही करेक्टरिस्टिक्स होती हैं आपकी एनिमल्स की भी। तो देखो सेल स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं। सेल वॉल, देखो ये जो आपको ग्रीन लेयर दिख, देखो यहाँ लिखा हुआ है सेल वॉल, ठीक है। तो देखो ये ये ग्रीन टाइप का आपका बना हुआ है, है ना, ग्रीन टाइप के ऊपर एक ये जो डार्क ग्रीन कलर की जो अंडरलाइन कर रखी है ना, ये डार्क ग्रीन कलर के। अंश कश्यप नेटवर्क प्रॉब्लम हो रही है तो एक बार डिस्कनेक्ट करके दोबारा कनेक्ट कर लेना तो हो जाएगा, ठीक है। तो मतलब देखो देखो आ, ये जो आ, बाहर की एक डार्क कलर की जो लेयर आपको दिख रही है, कवरिंग दिख रखी है, इसको सेल वॉल किया जाता है, सेल वॉल बोला जाता है। अब इसको बारे में पढ़ लेते हैं। The cell wall is a rigid, rigid का मतलब होता है बहुत कठोर टाइप का, है ना, बहुत हार्ड। तो cell wall is a rigid and non living layer. जो सेल वॉल होती है वो कठोर होती है और नॉन लिविंग होती है, मतलब कोई जान नहीं होती है, एक टाइप से जैसे रबड़ कह दो ना, रबड़ कि वही उसको साइडों से चिपका दो, तो इस टाइप का एक लेयर होती है भी जो कि सेल्यूलोज से मिलकर बनी होती है। ओके, मतलब यानी कि ये नॉन लिविंग होती है, इसमें लिविंग कुछ नहीं होता, बस एक ये लेयर होती है जो कि अंदर के जो क्लोरोप्लास्ट, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन सबको क्या है कि वो अंदर ही रखती है, बाहर नहीं आने देती। Although it's it is hard, it allow water, oxygen, carbon dioxide and certain dissolve material into pass through in. ये क्या करती है कि आ, मतलब इसके हार्ड होने के बजाय, मतलब हार्ड होने के साथ साथ ये क्या करती है कि ये वाटर को अलाउ करती है, ऑक्सीजन को अलाउ करती है, कार्बन डाइऑक्साइड को और बहुत सारे डिजॉल्व मटेरियल जो इन, इसके थ्रू पास हो जाया करें, ठीक है। देखो सेल वॉल किसके अंदर प्रेजेंट होता है, देखो सेल वॉल है उसके अंदर क्या है, chloroplast, vacuole, cytoplasm, cell membrane, mitochondria, nucleus, endoplasmic reticulum, nuclear membrane, इन सबको बाहर से कवर क्या कर रहा है, सेल वॉल। ओके, मानवी ये यूनिट सेकंड नहीं है, यूनिट फर्स्ट होगा। जो तुम्हारे पहले टेस्ट हुए थे वो क्लास टेस्ट हुए थे, ठीक है, वो क्लास टेस्ट हुए थे, वो ट्वेंटी मार्क्स के थे। बट ये जो तुम्हारा अब टेस्ट होंगे सोलह अगस्त से, सिक्सटीन अगस्त से, वो तुम्हारे यूनिट फर्स्ट होंगे जो कि थर्टी मार्क्स के होंगे। और अच्छा, आप मुझे ये बताइएगा कि आप लोगों के क्या जो चैप्टर्स हैं टोटल लगभग कितने चैप्टर हैं? सिक्सटीन चैप्टर हैं या फिफ्टीन चैप्टर हैं? Jatin Saini good morning, Anuj Sharma good morning. मुझे चैप्टर बताओ आप लोग के चैप्टर कितने हैं बुक्स में, मेरे को ऐसे ध्यान नहीं है ना, तो फिर मैं आगे आपको बताऊंगा ना कितने चैप्टर आपके आन, आने हैं। सिक्सटीन चैप्टर है ना, तो सिक्सटीन चैप्टर हैं आपके, तो लगभग आपके आ जाएंगे, मैं बताता हूँ, एक सेकंड रुको, कितने चैप्टर मुझे देने हैं आप लोगों को। लगभग आप सेवेंटी चैप्टर हैं, तो सेवनटीन चैप्टर हैं, सेवनटीन का अगर थर्टी परसेंट लगाया जाएगा आपका तो लगभग आपके पाँच चैप्टर हो जाएंगे थर्टी परसेंट सिलेबस में, ठीक है। बट मैं देखकर आपको आज जो है ना, मैं लगभग आज आपको जो है इसका सिलेबस क्या है, मैं एक्चुअली क्या है कि आ, मुझे देखना पड़ेगा क्योंकि आपका थर्टी मार्क्स का ही पेपर बनना है, तो आप लोगों के लगभग फोर लेसन, चार लेसन आप लोगों के मैं यूनिट फर्स्ट में दूंगा, ठीक है। बाकी चार लेसन तो मैं दे दूंगा, लेकिन बाकी आप लोगों का जो सिलेबस में क्या क्या देना है, कैसे कैसे देना है, वो सब मैं आपको व्हाट्सएप ग्रुप में इन्फॉर्म कर दूंगा, ठीक है। तो चार लेसन आप लोगों के यूनिट फर्स्ट में आएंगे, जिसमें लॉन्ग क्वेश्चंस होंगे, शॉर्ट क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, फिल इन द मतलब जितनी भी एक्सरसाइज है वो सब होगी। ओके स्टूडेंट्स, सो देख लेते हैं, अब आगे पढ़ लेते हैं।
The cell wall is present only in plant cells. जो सेल वॉल होती है केवल प्लांट सेल्स में होती है, जबकि एनिमल सेल्स में नहीं होती है, ध्यान रखना, है ना। It gives shape and production to the plant cells. ये क्या करती है, ये सेल वॉल जो है प्लांट सेल्स को एक स्ट्रक्चर देती है और प्रोडक्शन देती है, है ना, प्लांट सेल्स के अंदर। Plant cells have its wall because plant need production against the variation of temperature and humidity. Plant cells को ये प्रोडक्शन इसलिए देती है क्योंकि बहुत सारे क्या होते हैं कि वेरिएशंस होते हैं टेम्परेचर में और ह्यूमिडिटी में, उससे क्या है प्रोटेक्ट करती है वो इसको, ठीक है। देखो लेफ्ट हैंड में क्या है, ये आपका ग्रीन कलर में जो है प्लांट सेल में है और राइट साइड में आपका क्या है एनिमल सेल है। अनंत भटनागर गुड मॉर्निंग। चार लेसन आप लोगों के यूनिट में आएंगे, बाकी सिलेबस में आपको व्हाट्सअप कर दूंगा। अब बात आती है cell cell membrane. After the cell wall there there exist in the living material of cell, मतलब सेल वॉल के अलावा ये लिविंग मटेरियल होता है सेल मेम्ब्रेन, ठीक है। Biologist call all the living material in both plant and animal cell protoplasm, ठीक है। जो बायोलॉजिस्ट होते हैं वो क्या कहते हैं, वो जितने भी लिविंग मटेरियल होते हैं प्लांट में और एनिमल्स में उनको प्रोटोप्लाज्म बोला जाता है। Protoplasm is not a single structure of substance. जो प्रोटोप्लाज्म होता है वो कोई सिंगल स्ट्रक्चर नहीं होता है और ना कोई सब्सटेंस होता है। It is a term use to describe all living material in a cell. But इसका जो यूज़ होता है बस वो इसका इसलिए यूज़ होता है कि जो सेल के अंदर जितने भी लिविंग मटेरियल होते हैं उनको डिस्क्राइब करने के लिए उनको, ठीक है, इसलिए उसका यूज़ होता है प्रोटोप्लाज्म का। The first structure of protoplasm is a thin flexible envelope called cell membrane. यानी कि जो स्ट्रक्चर होता है प्रोटोप्लाज्म का वो एक पतला फ्लेक्सिबल एक एनवेलप टाइप का होता है जिसको सेल मेम्ब्रेन बोला जाता है। अमन सैनी गुड मॉर्निंग, ठीक है। In a plant cell, plant cell की बात की जाए तो the cell membrane is just inside the cell wall. Cell wall जो होता है वो से, आ, मतलब सॉरी सेल मेम्ब्रेन जो होता है सेल वॉल के अंदर जस्ट इनसाइड होता है। देखो आप यहाँ पर देख सकते हो, है ना। देखो एक तो ये डार्क कलर की आपकी एक तो ग्रीन कलर की लाइन है, है ना, लेयर है, उसके बराबर में एक छोटी सी पतली सी आ, एक ग्रीन कलर की लाइन और है। तो जो पतली सी ग्रीन कलर की जो लेयर है उसको सेल मेम्ब्रेन बोला जाता है, जो कि सेल वॉल के अंदर ही प्रेजेंट होता है। ओके, आगे पढ़ लेते हैं, ठीक है। The flexibility of the cell membrane allow to cell to change its shape under pressure. मतलब जो सेल मेम्ब्रेन की फ्लेक्सिबिलिटी होती है वो क्या करती है, अलाउ करती है किसको, सेल को, कि वो अपना जो है शेप को चेंज कर ले प्रेशर लगाकर। The flexible cell membrane is also keep the protoplasm of the cell separation from the environment outside. यानी कि जो सेल मेम्ब्रेन होती है, फ्लेक्सिबिलिटी जो होती है सेल मेम्ब्रेन की, वो हमेशा क्या है प्रोटोप्लाज्म को रखती है, आ, मतलब सेपरेटेड रखती है किससे, एनवायरनमेंट, बाहर के एनवायरनमेंट से। It it also help To control the movement of material into and out of the cell. ये हेल्प करती है मूवमेंट में, किसके, मटेरियल के मूवमेंट्स में, अंदर मतलब जो सेल वॉल के अंदर जो हो रहा है और सेल्स के जो बाहर मूवमेंट हो रहा है उसको दोनों को कंट्रोल करती है, ठीक है। Everything that the cell needs, मतलब जो भी सेल्स को नीड पड़ती है, फ्रॉम फूड टू ऑक्सीजन, जैसे कि ऑक्सीजन से फूड लेना, ठीक है, enter the cell through this membrane, वो इस जो मेम्ब्रेन के थ्रू क्या है वो अंदर कर जाती है सेल्स के, while harmful waste product to exist through it. और क्या करती है कि जो वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं उनको बाहर निकाल दिए जाते हैं, जो हार्मफुल होते हैं, जो कि शरीर के लिए बेकार होते हैं। इन दिस वे, और इसी रास्ते में क्या होता है, इसी वे में क्या होता है, the cell stay in smooth running order, keeping condition inside the cell in the same even though condition outside में चेंज। मतलब जो सेल्स होते हैं वो स्टे रहते हैं स्मूथनिंग जो है एक आरामदायक तरीके से क्या रनिंग करते रहते हैं सेल्स, ठीक है। बॉडी के अंदर मतलब जो बॉडी होती है ऑब्जेक्ट प्लांट की, जो प्लांट सेल्स और जो है एनिमल सेल्स की बात हो रही है, ठीक है। तो this ability of cells is to maintain the stable internal movement is called homeostasis, ठीक है। यानी कि जो सेल की एबिलिटी होती है जो इंटरनल एनवायरनमेंट को मेंटेन कर सके उसको होम्योस्टाइसिस बोला जाता है, ठीक है। ओके, अब अगला टॉपिक देख लेते हैं क्या है इसका। अगला टॉपिक है न्यूक्लियस। तो देखो आप लोगों का न्यूक्लियस का तो आपको डायग्राम ही दिख ही रहा होगा, ठीक है, न्यूक्लियस का आपको ये डायग्राम दिख ही रहा होगा। तो it is a spherical body present within the cytoplasm in the centre of the cell. यानी कि इसको कह सकते हो कि जो सेल होता है उसका सेंटर आप इसको बोल सकते हैं न्यूक्लियस। क्यों? क्योंकि एक सर्किल होता है, उसका जो सेल होता है सेल के सेंटर का पार्ट हमारा न्यूक्लियस कहलाता है। It is the largest and the most important cell organelle. ये एक बहुत बड़ा और बहुत ही इम्पोर्टेंट सेल ऑर्गेनेल्स होता है। It is bound by the nuclear membrane, जो कि क्या है इस न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के चार जगह, जैसे उसमें सेल वॉल थी, जो बाहरी जो आउटर साइड की जो लेयर थी वो सेल मेम्ब्रेन थी, सॉरी सेल्स सेल वॉल थी, उसके अंदर की लेयर क्या थी, सेल मेम्ब्रेन थी। इसी टाइप से न्यूक्लियस के जो बाहरी कवरिंग जो होती है लेयर की, वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की होती है, ठीक है। तो जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है वो क्या होता है, न्यूक्लियस का जो बाहरी आउटर सरफेस होता है, आउटर पार्ट जो होता है वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर आता है। Okay, inside the nucleus is present a dense fluid is called न्यूटो न्यूक्लियोप्लाज्म। ओके, मतलब याद रखिए कि जो सेल न्यूक्लियस के अंदर एक जेली डेंस टाइप का फ्लूइड यानी कि जेली टाइप का चिपचिपा जो है फ्लूइड होता है, तरल पदार्थ होता है, उसको बोला जाता है nucleoplasm. It consist of 80% of water and also carbohydrate, fat and proteins. मतलब जो कि 80 परसेंट एट्टी परसेंट क्या होता है वाटर होता है, उसके अंदर कार्बोहाइड्रेट होता है, फैट्स होता है, प्रोटीन्स होता है। मतलब चिपचिपा एक टाइप का जो चिपचिपा, जैसे आप अगर फेविकॉल या कोई ग्लू वगैरह ले ले तो हाथ पे ले ले तो चिपचिपा हो जाता है, इस टाइप से क्या है एक फ्लूइड होता है जिसको न्यूक्लियोप्लाज्म बोला जाता है। A spherical structure is present within the nucleus is called the nucleus. ठीक है, मतलब एक स्फेरिकल सेल जो स्ट्रक्चर होता है न्यूक्लियस का उसको न्यूक्लियोलस बोला जाता है। The nucleus contain thread like structure is called chromosomes. ठीक है, जो मसल्स होते हैं हमारे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं उनको क्रोमोसोम्स बोला जाता है। ठीक है, जैसे कि आप लोगों को ये दिखाई दे रहा होगा, आ, देखो जैसे कि आप लोगों को ये जो टेढ़ी मेढ़ी लाइनें दिखाई दे रही हैं थ्रेड टाइप की, इनको बोला जाता है क्रोमोसोम्स। ठीक है, they are made of material known as chromatin which contain DNA. देखो सबसे ज़्यादा जो मेजर रोल प्ले करता है ना बॉडी के अंदर, ह्यूमन बॉडी के अंदर, वो होता है डीएनए का। ठीक है, डी राइबो न्यूक्लिक एसिड। ठीक है, डी ऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड। तो इसकी फुल फॉर्म याद रखिएगा डीएनए की। ठीक है, डीएनए की फुल फॉर्म याद रखिएगा क्योंकि आप लोगों से डायरेक्टली पूछ ली जाएगी डीएनए की फुल फॉर्म क्या होती है, डी ऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड। ठीक है, क्यों? क्योंकि डीएनए के अंदर ही जैसे मान लो आ, आ, जैसे एनिमल्स, तो आप लोगों को देख के पता लग जाता है भाई डियर का जो बेबी होगा वो डियर की तरह दिखेगा। लेकिन कभी कभी क्या होता है क्योंकि ह्यूमंस के जो बेबीज़ होते हैं ना, जैसे कहते हैं कि भाई ये हमारा बेबी नहीं है तुम्हारा नहीं है, तो क्या होता है फिर कहते हैं इसका डीएनए टेस्ट करा लो। डीएनए टेस्ट का मतलब होता है ये जीन्स के थ्रू जो है जीन्स उसमें होते हैं, जैसे अगर पेरेंट्स के अंदर जो जीन्स हैं और जो बेबी होता है उसके अंदर भी वो जीन्स जो होते हैं वो कैरी होते हैं। ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग क्या है वो डीएनए के थ्रू पता लगाते हैं कि ये जो बेबी है वो किस पेरेंट का है, वो इसके थ्रू पता लगाते हैं। क्यों? क्योंकि जो डीएनए एक मेजर रोल प्ले करता है, डीएनए के थ्रू ही आप कर सकते हो। जैसे कि आपका आप आपके पेरेंट्स और आपका अगर पता लगाना है कि सेम जीन्स के हैं नहीं है, तो वो क्या करते हैं डीएनए लेते हैं पेरेंट्स का और बेबी का, तो दोनों आपस में चेक करते हैं और डीएनए अगर सेम होता है तभी वो कहते हैं कि भाई हाँ ये बेबी इस पेरेंट्स का है। ठीक है, तो डीएनए बहुत ज़्यादा मेजर रोल प्ले करता है। ठीक है, ओके, आगे बढ़ लेते हैं। DNA carries the genes which are responsible for transmission of character from parent to offspring. देखो जैसे कि मैंने आप आप लोगों को बताया, सेम वही चीज़ लिखी है कि डीएनए क्या करता है, कैरीज करता है जीन्स को जो कि रेस्पॉन्सिबल होते हैं ट्रांसमिशन करेक्टर्स किसके लिए, off offspring to parents to offspring. जो ऑफ स्प्रिंग है, ऑफ स्प्रिंग का मतलब होता है जो बच्चे होते हैं, यंग वंस जो होते हैं वो हमारे ऑफ स्प्रिंग में आते हैं। This means if one's mother has brown eyes One may also have brown eyes, मतलब यानी कि कह सकते हो कि अगर जैसे मदर की ब्राउन आँखें हैं, मतलब ब्राउन आइज़ हैं या ब्लैक आइज़ हैं या जिस टाइप से भी आइज़ हैं, तो कभी कभी क्या होता है आपने देखा होगा किसी जब मदर की आइज़ होती हैं एकदम जैसे कि है ना ब्राउन टाइप की, तो बेबी के अंदर भी क्या होता है उनकी आँखें भी ब्राउन टाइप की हो जाती हैं। वो क्यों होती हैं? क्योंकि वो जीन्स होता है डीएनए, डीएनए के थ्रू ये सब हो जाता है। ओके, समझ में आ रहा है ना आप लोगों के? Nucleus play an important role during cell division. जो न्यूक्लियस होता है एक रोल प्ले करता है, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है सेल डिवीजन के अंदर। It also control the activities of The_Cell, और वो क्या कंट्रोल करता है, वो एक्टिविटी को भी कंट्रोल करता है सेल के अंदर जितनी भी चल रही होती है। This is why it is also called control room of cell. इसी टाइप से इसको क्या बोला जाता है, control room of The_Cell भी बोला जाता है। तो बच्चों आज की क्लास को जो है ना हम न्यूक्लियस तक ही ख़त्म करते हैं। कल साइटोप्लाज्म करा कर इसकी मैं चैप्टर फिनिश करा दूंगा, क्योंकि छोटा चैप्टर है, ज़्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है। ठीक है, तो कल मैं इसका जो है समरी पढ़ा के आपको चैप्टर फिनिश करवा दूंगा। सो, कैसी लगी आप लोगों को क्लास आज की, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और जो नए बच्चे कनेक्ट होते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। ठीक है बच्चों, तो बाकी आज की क्लास को हम यहीं फिनिश करते हैं। ठीक है, मिलते हैं आपसे कल नौ बजे आपकी क्लास। ओके बच्चों, पढ़ते रहिएगा, तैयारी करते रहिएगा। Keep learning, have a nice day, take care बच्चों, बाय बाय।